हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरी आज की नए वीडियो में और इसको अन्बॉक्सिंग करने से पहले मैं आप सबको थैंक यू कहना चाहता हूँ क्योंकि आपने मेरे 100 सब्सक्राइबर्स पूरे करवा दिया है और मैं sorry भी कहना चाहता हूँ क्योंकि मेरी वीडियो दाने में थोड़ा लेट हो गया क्योंकि जो मैंने मगवाया था यह थोड़ा जो डिवरी आले भाईया थे उन्होंने काफी दिल नगा दिया आने में तो उस तीस लिए बिए sorry है तो जैसा कि आप देख रहे हैं आज हम क रहता है यह men's fashion के लिए क्योंकि लड़के लोग काफी कम पहनते हैं scarf को क्योंकि इन इतना styling का idea नहीं होता है और लेकिन scarf काफी साई चीज रहती है men's fashion में तो आईए चलिए इसकी करते हैं unboxing from real to real और मैं आपको बताऊंगो कि इसकी styling कैसे करते हैं अब videos और photos जालके तो इसकी है यह दो मगवाये मैंने एक ही है और एक ही है दोने दिखाऊंगा आपको झालते पहला scarf यह कॉन से हैं यह अनॉक का scarf में दूसरा वाली देखते हैं इसो को रखू रखो हैं अ कि दूसरा इस्कारस तर यह ऐसी पेकर्च के उर तो यह अच्छी नहीं लगी मझे यह मैकिस का स्कार्फच आ याला एक है अंअहु का और एक है मैकस का तो हही चलिए देखते हैं इनको खोल के कैसे स्कार्फ है यह है 100% पॉलिएस्टर याला स्कार्फ 100% पॉलिएस्टर यह भी 100% पॉलिएस्टर है इसमें लिखा होगा अचाहिए निकालते हैं इसको भी उसको रखें है साइब सो इसमें लिखा वगैं यह यह 100% पॉलिस्टर है में यह इसTराभ है यह वहीं ऻिखालते नहीं लेकिन साइब लेकीन मैंने पाद़ा था कि यह पूरे 100परसं पॉलिएस्टर और याला भी इसको निखालते हैं इसमें है seller हैंगर लग्क्या है मैक्स वाले में और यह यह जाले स्कारफ प्राइज है देख लिए आप 449 रुपीस का और इसका प्राइज है 199 का यह तो मुझे 200 का बढ़ा है यह यह तो इतने काई पढ़ा जितने का इसमें लिखा हुआ है उतने काई तो मुझे टोटल 400 रुपीस में दोनों स्कारफ मिल गये है और यह सकारफ दोनों काफिस है यह द essa टेख्या यहुझा यह है है यह सकारफ का जिए अच्छा सकारफ है बढ़ा बढ़ा को लड़के लोग कोहीं नहीं पैहनते हिं सकार लेकिन ही काफी अच्छी चीज रहती है और स्टाइलिंग इले काफी अ कि इसको चुछ करें नहीं, तो आप काफिर स्थी दिख सकते हैं, इस काफ के साथ. इस काफ 절 करना भी अपने में एक ठ्रिक होती है. बहुत चीज रहती है, यहितेखे, इसका मेटरियल तो पूरा पॉलिस्टर वाला है, इसका भी पॉलिस्टर होती आप बस इतना ही आज की वीडियो में बस इतना ही और एंड तक देखिएगा एंड में आपको फोटोज और वीडियो दिखा गूरा इसको पहने पर और थैंक यू चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें ताकि उसे मुझे ही मोडिवेशन मिलता है और ऐसे ही थैंक यू देखिए दोस्तों यह है माना स्कार्फ अब मैं इसको ब्लेक के साथ प्यार किया है आप इसको और इडिया कि कोई और कलगी के साथ भी प्यार कर सकते हैं देखे देखने में तो काफी अच्छा लग रही है यह देखिए अब दूसरा वादर पर ट्राय के दिख यह देखे पहले मैं इसको टीशर की साथ प्यार किया था अब श्र्ट के साथ पेर कर लिया है फिर बी देखे कि लगा एज़ा है यह स्कार्फ मुझे तो काफी अच्छा लगा है इसकार्फ अगर आप चाहते हैं आप यह लें तो मैं इसका लिंक डिस्रिप्शन में अगर मैं अपना honest opinion दूँ तो मैं को ये black वाला scarf जादा अच्छा लगा है ये white वाले के मुकाबले क्योंकि इसको मैं किसी भी चीज के साथ pair कर पा रहा हूँ और ये white वाला बड़ी मुश्किल से किसी चीज के साथ जा रहा है तो इसी तरह से आपको भी देखना है कि आप कौण सा मगाएं ताकि आप इसको अपने कपड़ों के साथ pair कर सकें यह होती है trick आपको पहले देखना है कि आपकास कौन से कपड़े है और उनके साथ ये scarf जाएंगे नहीं जाएंगे इक साथ सूट करेंगे नहीं करेंगे तब ही आपको मगाने है स्कार्फ मैं यह वाले को वाप्रेस करने आ लो हूँ और इसको रखने वालो क्योंकि यह काफे सही लग रहा है और यह हर चीज में मैचिंग हो जा रहा है अब आगे देखिए वाइड वाले स्कार्फ के साथ कैसे पेर कर रहा हूं मैं इसको इसके साथ मैं ब्लैक वाले भी ट्राइख कर दिखाता हूँ भी थोड़ दिर में में बहुत सरे ऐसे स्कार्फ हैं अगर आपको मंगवाना है तो वाइड विरारिटी से आप मंगवा सकते हैं उसकी टेंशन नहीं है जो आपको सूट करें जो आपको अच्छा लगे जो आप समझें आप स्टाइल कर सकें तो उसको मंगई है आपको अच्छा लगे हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद